हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं मनीष और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल vector_mks। आज के इस वीडियो में जो हम डिस्कस करने वाले हैं PART-2 पॉलिनोमियल का, जैसा कि हम जो है कल पॉलिनोमियल का वीडियोस अपलोड कर दिए थे जिसमें इंट्रोडक्शंस और उससे जो है बेसिक जो फॉर्मूला था वो चीज़ें हम बता दिए थे। तो आज के इस वीडियो में हम केवल ये देखेंगे कि किस तरह से जो है ये वेरीफाई किया जाता है ज़ीरोज़ अगर दिए गए हों पॉलिनोमियल के और जो है कोफिशिएंट दिए गए हों, ठीक है। जैसा कि कल हमने जो है एक फार्मूला बताया था आप लोगों को, तो वो चीज़ें आपको याद हो गई। यदि मान लीजिए अल्फ़ा और बीटा जो है दो ज़ीरोज़ दिए गए हैं, ठीक है, अल्फ़ा और बीटा जो है टू दो ज़ीरोज़ हैं, पॉलिनोमियल कौन से, A x square plus B x plus C, ठीक है। यानी कि यदि जो है ये अल्फ़ा और बीटा जो है इस पॉलिनोमियल के दो ज़ीरोज़ हैं, तो वहाँ पे जो है तो जो सम ऑफ ज़ीरोज़ होगा, ठीक है, और A B C and A B C क्या है, कोफिशिएंट है, ठीक है, ए और बी कोफिशिएंट और सी जो है कांस्टेंट टर्म है। तो वहाँ पे जो है हम कल ये चीज़ डिस्कस किए थे कि यदि ये चीज़ दिया गया हो तो सम ऑफ जीरोस जो होता है, सम ऑफ जीरोस यानी कि alpha plus beta equal to minus B by A, ठीक है। और वहीं दूसरी पॉइंट जो है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस की बात करें, alpha into beta equal to C by A. ये चीज़ जो है हम डिस्कस कर चुके थे अपने प्रीवियस वीडियो में, और यहाँ से इसके आगे जो हमको डिस्कस करना था, तो चलिए देखते हैं इससे संबंधित क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ये आता है कि एग्जाम्पल पहले देखते हैं चलते हैं कि पहला एग्जाम्पल ये देख रहे हैं हम कि सबसे पहले ये आता है कि find the zeros of the polynomial. जैसे मान लीजिए एक क्वेश्चन दे के रखा है, find the zeros of the polynomial, ठीक है। अब वो पॉलिनोमियल क्या है, x f x equal to x square plus seven x plus twelve, f x equal to x square plus seven x plus twelve, ठीक है। And verify the relation between, and verify the relation between zeros and coefficient, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, ऐसे ही क्वेश्चंस जो है आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले ये जो है लॉन्ग में ऐसा क्वेश्चंस बनता है, ठीक है, बोर्ड के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन आपको जरूर एक बार मिल जाएंगे। तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा, एक दो क्वेश्चन आप यदि ध्यान से देख लेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले जो है इसको समझना जरूरी है कि जीरोज़ और कोफिशिएंट क्या है। तो यहाँ पे जीरोज़ दिए गए हैं, ठीक है, अल्फा बीटा और कोफिशिएंट ये है और ये कांस्टेंट टर्म है। उसी तरह से इसमें देखते हैं तो सबसे पहले इसका जीरोज़ हमको पता नहीं है, तो यही इसीलिए पहला ही क्वेश्चन यहाँ पे बन गया कि फाइंड द जीरोज़। तो ये है आपका x square plus seven x plus twelve, ठीक है। यदि इसका जीरोज़ निकालना हो तो हमको ऐसे कर लेंगे और इसका जो है हम फैक्टराइजेशन करेंगे, ठीक है। तो किस तरह से होगा, तो इसका एक वी मेथड होता है, इसका यहाँ पे एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट वन है तो ये वन से और ट्वेल्व से मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो गया ट्वेल्व। अब ट्वेल्व का ऐसा फैक्टर बनाते हैं, ऐसे दो डिजिट लेते हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पे तो ट्वेल्व आना चाहिए, लेकिन उन्हीं दो डिजिट को ऐड या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो हमारा जो है बीच का जो टर्म है यानी एक्स का कोफिशिएंट जो सेवन है वो आना चाहिए। तो चलिए देखते हैं, यानी कि अगर हम फोर और थ्री ले लें तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा ये, ठीक है। और इन्हीं दोनों को यदि हम ऐड कर देंगे तो सेवन ये आपका बीच वाला आ जाएगा। यानी कि यहाँ से we method से हमको क्लियर हो गया कि कौन-कौन सी चीज़ें लेनी है, तो फोर और थ्री लेना है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हमको लेनी है, तो यहाँ से हम लोग इन्हीं दोनों चीज़ों को लेकर के हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे, तो ये चीज़ ऐसे रहने देंगे, प्लस केवल सेवन के जगह पे हम क्या लिखेंगे, फोर प्लस थ्री बाहर एक्स प्लस ट्वेल्व, ठीक है। यहाँ तक आपको ये चीज़ करना है। अब देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर हमने लिख दिया प्लस, ब्रैकेट हम ब्रेक करेंगे तो four into x four x हो जाएगा, plus three into x three x हो जाएगा, प्लस ये ट्वेल्व इक्वल टू जीरो। अब देखिए यहाँ पे इसके बाद का जो टर्म होता है इसको रीग्रुपिंग कहते हैं। तो दो दो का पेयर बना करके एक साथ कर लेंगे, तो यहाँ पे इन दोनों को एक साथ कर लें, ठीक है, यानी कि ये आपका हो जाएगा, यहीं ऐसे हम कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ से लेकर ये एक साथ हो जाएगा और ये वाला पोर्शन जो एक साथ है, इन दोनों में देखिए कॉमन क्या है, यक्स कॉमन मिलेगा, तो यक्स प्लस फोर यहाँ पे बच जाएगा, प्लस इसमें थ्री कॉमन मिल रहा है, यानी कि कॉमन का मतलब जो दोनों में हो, तो थ्री यहाँ पे मिल गया, तो यहाँ पे यक्स बचा, प्लस थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व इक्वल टू ज़ीरो। अब यहाँ से देखेंगे दोनों में यक्स प्लस फोर आ रहा है तो यक्स प्लस फोर कॉमन हो जाएगा और यक्स प्लस थ्री यहाँ पे बच जाएगा, बराबर जीरो, ठीक है। तो अब हम देखेंगे यहाँ पे कि when x plus four, x plus four equal to zero, then x equal to क्या हो जाएगा, माइनस फोर, ठीक है। और and when ये x plus three equal to zero, then x equal to क्या हो जाएगा, माइनस थ्री, ठीक है। यानी कि एक जो है आपका माइनस फोर आया है और एक जो है माइनस थ्री आया है। तो यहाँ लिखेंगे लेट, ठीक है, two zeros of the given polynomial, two zeros of the given polynomial is alpha and beta, ठीक है, therefore alpha equal to minus four and beta equal to minus three. यानी कि हम जो यदि गिवन पॉलिनोमियल का जीरोस हम अल्फा बीटा मानते हैं तो यहाँ पे जो आया इसको अल्फा ले लेते हैं और इसको बीटा में ले लेते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो इसके हिसाब से और यहाँ पे भी अब फाइनली जो है ये चीज़ जो है ये इक्वेशन हम लिखेंगे, यानी कि x square plus seven x plus twelve, zero तो हमको मिल गया, अभी हमको कोफिशिएंट की ज़रूरत है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी कंपेयरिंग जो है, comparing of that equations a x square plus b x plus c equal to zero, यानी इससे कंपेयरिंग कर देंगे। तो एक्स स्क्वायर की जगह पे एक्स स्क्वायर है, ए की जगह क्या है वन है, कुछ नहीं रहता है तो वन होता है, यानी कि ए वन हो गया, एक्स जगह पे एक्स है, बी इक्वल टू क्या हो गया सेवन हो जाएगा, ठीक है, और सी इक्वल टू क्या आ जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा। तो यहाँ से आपका जो है ये पॉइंट जो आपको मिल गया कि, अ, कंपेयर करके जो हम यहाँ से निकाल लिए इसका, ठीक है। तो ये पॉइंट जो हमको मिल गया कि कोफिशिएंट ये a equal to one, b equal to seven, c equal to twelve, यानी कि कोफिशिएंट मिल गया और हमको जीरोस भी मिल गया। तो अब देखेंगे हम बेसिकली रिलेशन, हम ऊपर का ये इरेज कर रहे हैं, ठीक है। तो किस तरह से जो है इसका हम अब चलिए देखिए सम ऑफ जीरोस, यानी वेरीफाई करना है कि सही है कि नहीं, alpha plus beta equal to minus b by a होता है कि नहीं। सम ऑफ जीरोस यानी कि alpha plus beta equal to होता है माइनस बी बाई ए, ठीक है। ये चीज़ आपको पता है। अल्फा क्या है, यही हमने माना है माइनस फोर प्लस बीटा क्या है माइनस थ्री, और इधर जो है माइनस बी, माइनस बी यानी कि ये सेवन है तो माइनस सेवन डिवाइड ए क्या है वन है, ये दोनों इक्वल आने चाहिए। तो minus four plus minus minus three, इधर minus seven by one minus seven हो जाएगा, इधर भी माइनस सेवन, इधर भी माइनस सेवन, यानी कि जो सम ऑफ जीरोस है वो क्या हो गया, वेरीफाइड हो गया है, ठीक है। वहीं यदि बात करें हम प्रोडक्ट ऑफ जीरोस की, यानी कि अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, सी बाई ए होता है। तो अल्फा क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं माइनस फोर और बीटा क्या है minus three, minus four into minus three, और ये सी सी यहाँ पे ट्वेल्व है और ये क्या है? वन है। माइनस का माइनस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, फोर थ्री ट्वेल्व, और ये ट्वेल्व बाई वन जो है ये भी क्या हो जाएगा? ट्वेल्व हो जाएगा। तो ये जो है आपका देखिए देखिए यहाँ पे जो कोफिशिएंट है रिलेशंस तो यहाँ पे आपको वेरीफाई हो गया है, यानी कि फाइंड द जीरोस, जीरोस हमारा फाइंड हो गया है, ये एक माइनस फोर एक minus three of the polynomial हो गया। और ये पॉलिनोमियल दे के रखा है, verify the relation, verify the relation, relation यही है alpha plus beta equal to minus b by a और alpha into beta equal to c by a. ये अल्फा बीटा क्या है? जीरोज है, और सी ए बी ये जो है आपका क्या है? कोफिशिएंट है। इसी का रिलेशन कह रहा है वेरीफाई करने के लिए, तो आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन के माध्यम से जो ये चीज़ें वेरीफाई हो गया है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और देखेंगे, इससे वेरिफिकेशन से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। F x equal to two x square minus five x plus twelve, ठीक है, two x square plus five x plus twelve, ठीक है, sorry minus twelve, two x square plus five x minus twelve and verify the relation zeros and coefficient, यानी कि जीरोस फाइंड करने हैं इसके, ठीक है, और वही क्वेश्चन से रिलेशंस, ठीक है। तो यहाँ पे हम सॉल्यूशन इसका देखेंगे। तो सबसे पहले जो है हम इसका क्या करेंगे, जीरोस फाइंड करेंगे। तो ये चीज़ हम उतार लेंगे, two x square plus five x minus twelve equal to zero. यहाँ तक तो हम ये चीज़ करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, ये वही we method, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू इंटू ट्वेल्व, ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी फोर का ऐसा फैक्टर बनाया है कि जिनको मल्टीप्लाई करने पे तो हमारा क्या हो जाए, ट्वेंटी फोर हो जाए, और ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर फाइव हो जाए, ठीक है। तो अगर हम बात करें आठ और तीन का, तो ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, और आठ माइनस थ्री करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है। इसी को हम लेकर सॉल्व करेंगे, तो ये चीज़ जो है आपको दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है। तो ये टू एक्स स्क्वायर हो गया प्लस फाइव के जगह पे हम क्या लिखेंगे, एट माइनस थ्री लिखेंगे। ये जो फैक्टराइजेशन आप प्रीवियस क्लासेस में जो आप पढ़ चुके हैं क्लास नाइन्थ में, क्लास एट में, तो I hope ये चीज़ें बताने की ज़रूरत नहीं है कि इस तरह से फैक्टराइज होता है, फिर भी जो है हम वो डिस्कस कर लिए थोड़ा सा। अब देखिए इसको हम ब्रेक करेंगे तो ये हो जाएगा two x square plus eight x minus ये हो जाएगा आपका three x minus twelve equal to zero, ठीक है। अब देखिए हम फिर से क्या करें, यहाँ पे रीग्रुपिंग कर लेंगे, इसको एक साथ कर लिए और इसको एक साथ कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, यदि ये एक साथ हो गया तो इन दोनों में देखेंगे कॉमन क्या है। सबसे पहले तो दो इसमें भी है, टू इसमें भी मिल जा रहा है, तो टू बाहर किए, एक्स यहाँ पे भी है, एक्स यहाँ पे भी है, तो यहाँ से एक्स कॉमन लिए, तो ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ से एक्स एक बचा प्लस टू फोर ज़ा एट, यहाँ पे फोर बचा, माइनस में कॉमन होगा, पहली पॉइंट थ्री कॉमन होगा, एक्स माइनस कॉमन हुआ तो ये प्लस हुआ, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ये ज़ीरो। अब यहाँ पे देखिए एक्स प्लस फोर हो गया ठीक है, common two x minus three हो गया इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। ये दो चीज़ें यहाँ पे क्लियर हुई। When x plus four equal to zero then x equal to minus four, ठीक है, and when two x minus three equal to zero then two x equal to three, तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू। ये दो पॉइंट आपको मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब जो है ये पॉइंट जो हम ये चीज़ क्लियर कर दें आपको कि ये जो है यहाँ पे हम मान लेंगे let alpha equal to minus four and beta equal to क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू, ठीक है। अल्फा इक्वल टू जो है ये माइनस फोर और beta equal to three by two हमने यहाँ पे ले लिया। अब जो हमको यहाँ पे हमारे जीरोस मिल गए हैं, एक जीरोस ये है, एक जीरोस ये है, ठीक है। अब फिर हमको क्या करना है, कोफिशिएंट निकालना है, तो डायरेक्टली हम यहाँ यहीं से कंपेयर करके लिख लेते हैं। ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे, दो है, ठीक है। A x square plus b x plus c standard equation से इसका कंपेयरिंग करेंगे तो यहाँ पे बी क्या है, फाइव है, और सी क्या है यहाँ पे, माइनस ट्वेल्व है, ठीक है। तो सम ऑफ जीरोस क्या है, alpha plus beta equal to minus b by a, ठीक है। अल्फा क्या है, माइनस फोर, बीटा क्या है, three by two, minus b five, a क्या है, टू है। तो यहाँ पे हमने केवल जो है जो चीज़ें हम निकाले थे उसको हम पुट किए हैं। अब इसका एलसीएम लेके सॉल्व करना, माइनस टू फोर ज़ा eight plus three by two, इधर minus five by two, minus eight plus three, eight में से थ्री जाएगा फाइव, माइनस टू, इधर माइनस फाइव बाई टू। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ये वेरीफाई हो चुका है, ठीक है। उसी तरह से अब अल्फा इंटू बीटा का देख लेते हैं। Alpha into beta equal to c by a. Alpha क्या है, अल्फा यहाँ पे जो आपका माइनस फोर है, बीटा क्या है, थ्री बाई टू है। सी, सी आप देख सकते हैं माइनस ट्वेल्व, ए क्या है, टू है, ठीक है। तो ये टू टू ज़ा फोर हुआ, टू थ्री ज़ा सिक्स यानी कि माइनस सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व यानी कि माइनस सिक्स। आप देख सकते हैं कि ये भी चीज़ जो है आपका वेरीफाई होगा। तो जो क्वेश्चन मेरा था कि verify find the zeros of that polynomial and also verify the, uh, relations of the coefficient and zeros, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा कंप्लीट आंसर। तो इस तरह से जो है आप जो है ऐसे कोई भी क्वेश्चंस दिया हो, किसी, किस, कितना भी जो है हार्ड क्यों ना हो, वहाँ से उसको हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं, थोड़ा सा क्रिटिकल टाइप में क्वेश्चन हम देखेंगे, उसके बाद जो हम और इस टाइप का थोड़ा सा रूट वाला एक क्वेश्चन देख लेते हैं। कई बार जो है बच्चे कहते हैं कि सर आसान आसान सा क्वेश्चन आप लगा लेते हैं और हार्ड वाला हम लोग को छोड़ देते हैं। तो एक दो तो और देख लेते हैं क्वेश्चन रूट वाला जो है उसके हिसाब से अगला टाइप का क्वेश्चन हम देखेंगे, ठीक। तो चलिए अगला क्वेश्चन ये है कि obtain the zeros of the quadratic polynomial root 3x square minus 8x root 3x square minus 8x plus 4 root 3, ठीक है, ये दे के रखा है, इसको हम मान लेते हैं, ये दे के रखा है पॉलिनोमियल। अब इसका जो हमको क्या करना है, जीरोस निकालना है और रिलेशंस कोएफिशिएंट और जीरोस का दिखाना है। तो सबसे पहले हम सॉल्यूशन लिखते हैं, root three x square minus eight x plus four root three equal to zero. तो यहाँ पे जीरोस हमको निकालना है। तो बेसिकली हमको क्या करना है, ये सबसे स्टार्टिंग का जो कोफिशिएंट है उसका और सबसे लास्ट का, इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है। जाहिर सी बात है, फिर बी मेथड हमने बताया है, तो क्या हो जाएगा, फोर तो रहेगा ही रहेगा। जब भी किसी सेम चीज़ का वो भी रूट में हो अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो वो डिजिट इटसेल्फ खुद आ जाता है, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व। ठीक है, अब इस ट्वेल्व का ऐसा फैक्टर बनाया है कि जो मल्टीप्लाई करने पे क्या हो जाए, तो कोई ऐसा दो लें जो मल्टीप्लाई करने पे फोर आ जाए और जोड़ने घटाने पर एट आ जाए। ठीक है, तो हम अगर इसको हम ब्रेक करें तो सिक्स इंटू टू की बात करें, यदि सिक्स इंटू टू करेंगे ट्वेल्व आ जाएगा और सिक्स प्लस टू करेंगे तो एट आ जाएगा। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पे हम करेंगे, तो ये root three x square minus eight के जगह पे क्या लिखेंगे, सिक्स, डायरेक्ट हम लिख दे रहे हैं, ठीक है, six x plus two x, ठीक है, सॉरी माइनस, तभी तो ये माइनस सिक्स और ये माइनस टू, ठीक है, plus four root three equal to zero. यहाँ हम थोड़ा सा डायरेक्ट लिख दिए हैं। अब देखिए इन दोनों में हम कॉमन क्या लिखेंगे, चलिए हम इसको तोड़ के बता देते हैं। सिक्स को आप लिख सकते हैं थ्री इंटू टू, और थ्री को दो बार ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, तो हम वही चीज़ लिखेंगे रूट थ्री रूट थ्री। ऐसा हम इसलिए किए हैं क्योंकि यहाँ पे आसानी से कॉमन मिल जाए, आपको समझाने के लिए हम ऐसा कर रहे हैं। ठीक है, इसको ब्रैकेट में हम कर देते हैं। ठीक है, और यहाँ पे बगल में आपका यक्स भी लगा हुआ है, तो ये चीज़ें जो है हम यहाँ तक किए हैं। ठीक है, minus two x plus four root three equal to zero. ये चीज़ें जो हम यहाँ तक जो आपको समझा दिए हैं कि इस तरह से करना है। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पे जो हम क्या करेंगे, दोनों में रूट थ्री है और यक्स है, तो रूट थ्री एक्स कॉमन लिए, तो यहाँ पे एक यक्स बचा माइनस एक रूट चला गया, रूट थ्री चला गया और एक एक्स चला गया, तो टू रूट थ्री बचा।
ठीक है, अब चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें दो है, इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं two into two, two into two, ठीक है। इसमें दो चला गया, माइनस कॉमन ले रहे हैं, टू चला गया तो क्या बचा यहाँ पे, ठीक है, माइनस हमने कॉमन लिया तो यहाँ पे यक्स बचा, माइनस कॉमन के वजह से यहाँ पे माइनस हो जाएगा और ये टू रूट थ्री बचा। तो यदि आप फैक्टराइजेशन कर रहे हैं तो यदि जब तक ये दोनों चीज़ सेम ना आ जाए तो समझ लीजिए कि आपका जो तरीका है वो रॉन्ग जा रहा है। तो देखिए हम, हम लोग का सेम आ गया है, इसका मतलब हम लोग सही पैटर्न पे चल रहे हैं। अब ये दोनों चीज़ जो है एक, एक टर्म यहाँ हो गया और एक टर्म यहाँ हो गया। इन दोनों टर्म में हम देख रहे हैं कि x minus two root three जो है वो क्या है, कॉमन है, ठीक है। तो क्या बचा आपका, इधर कॉमन जो है root three x minus two हो जाएगा और इधर क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे when x minus two root three equal to zero, तो एक्स इक्वल टू क्या हुआ, टू रूट थ्री, ठीक है। And when root three x minus two equal to zero, तो root three x equal to क्या हो जाएगा, टू, एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो है इस तरह से हो गया, आप यहीं छोड़ देंगे। तो यहाँ पे जो अगर हम इसको सेट करें, यहाँ हमको जीरोज मिल गया है, ठीक है। यदि हम इसको आगे सेट करें तो ये जो है अल्फ़ा और बीटा जो है क्या होगा, यहाँ मान लेते हैं लेट अल्फ़ा इक्वल टू ये two root three and beta equal to जो है टू बाई रूट थ्री, ये दो चीज़ें हमको मिल गया। एंड कंपेयर करने के बाद यहाँ से जो इस इक्वेशन से ए की वैल्यू क्या हो जाएगा रूट थ्री, बी की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस एट और सी की वैल्यू जो यहाँ पे फोर रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें आपको यहाँ से मिल जाएंगी। फिर हम वेरीफाई करेंगे alpha plus beta equal to minus b by a, ठीक है। अल्फा क्या है, टू रूट थ्री है, प्लस बीटा क्या है यहाँ पे टू बाई रूट थ्री है, माइनस बी यानी माइनस और ये माइनस एट, ए यहाँ पे रूट थ्री है, ठीक है। यानी कि इस तरह से यहाँ पे हो जाएगा। अब देखिए इसका मल्टी एलसीएम लेके मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा two root three into root three plus two by root three और माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस हो जाएगा एट बाई रूट थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे दोनों सेम चीज़ रूट में हो, अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स और two eight by root three और ये एट बाई रूट थ्री। तो आप देख सकते हैं ये वेरीफाई हो चुका है हमारा, ठीक है। वहीं आप, अ, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को वेरीफाई करें, यानी कि alpha into beta equal to क्या हो जाएगा, सी बाई ए, ठीक है। अल्फा क्या है, टू रूट थ्री है, बीटा क्या है यहाँ पे? टू बाई रूट थ्री है। सी सी आप देख सकते हैं कि फोर रूट थ्री दे के रखा और ए क्या है? रूट थ्री है। ठीक है, रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा। रूट थ्री से यहाँ पे टू टू ज़ा फोर और इधर भी आपका फोर बचा। तो ये जो है आपका यहाँ पे वेरीफाई हो गया ये भी चीज़। तो इस तरह से क्वेश्चन हमको सॉल्व करना है। बेसिकली आपको दो पॉइंट नोट करना है कि पहले पीस जब भी जीरोस पूछेगा तो आपको जो है फैक्टराइजेशन आना चाहिए, ठीक है। अगर फैक्टराइजेशन नहीं कर सकते हैं तो आपको बिल्कुल नहीं ये चीज़ समझ में आएगा। तो इसलिए जो ये चीज़ें आपको आना ज़रूरी है और तभी ज़ीरोज़ मिलेंगे और उसी ज़ीरोज़ को हम यहाँ पे मान करके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आएगा तभी हो सकता है, अन्यथा नहीं हो सकता है।